अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज हम boilerseries का नेक्स्ट लेक्चर देखने जा रहे हैं जो कि है locomotive boiler के बारे में। तो चलिए आज का लेक्चर शुरू करते हैं। आपने देखा होगा कि पहले दौर में जो ट्रेनें थीं वो कुछ आपके सामने स्क्रीन पे जो नज़र आ रही है इस तरह का उनमें इंजन होता था। जी हाँ दोस्तों, यही locomotive boiler है जिसके ऊपर ये स्टीम इंजन वर्क करते थे। नेक्स्ट हम देखेंगे locomotive boiler. ये एक हॉरिजॉन्टल बॉयलर होता है जो कि मल्टी ट्यूब्स पर मुश्तमिल होता है। ये एक फायर ट्यूब बॉयलर है और नेचुरल सर्कुलेशन पे बेस करता है, जबकि इसके अंदर एक आर्टिफिशियल ड्राफ्ट भी लगाया जाता है। इसमें से स्टीम जनरेशन रेट जो होता है वो ज़्यादा होता है क्योंकि इसमें जो ग्रेट इस्तेमाल किया जाता है वो ज़्यादा बड़ा साइज़ का होता है, जिसकी वजह से ज़्यादा इसमें फ्यूल जलाया जा सकता है एक ही वक्त में। तो अभी हम देखेंगे इसकी पार्ट्स, इसकी वर्किंग वगैरह। नेक्स्ट हमारे पास parts of locomotive, fire hole, fire box, grate, fire brick arch, boiler tube, smoke box, blast pipe. बाकी जो पार्ट्स हैं उनको हमने डिस्कस कर लिया था। ये आप एक न्यू पार्ट्स है फायर ब्रिक आर्क जो है, इसको हम देख लेते हैं। ये बॉयलर की जो फर्नेस होती है इसके अंदर लगा हुआ होता है और ये जो जब हम कोयले को जलाते हैं या हमारे पास जो भी फ्यूल है उसको जलाते हैं तो उसकी जो राख होती है या इम्प्योरिटीज़ वगैरह होती हैं उनको बॉयलर की फायर ट्यूब में जाने से बचाता है। नेक्स्ट है हमारे पास ब्लास्ट पाइप। ब्लास्ट पाइप दोस्तों ये स्टीम इंजन के टॉप पे लगा होता है। इसके दो मकसद होते हैं, एक तो ये स्टीम को एग्जॉस्ट करने के लिए यूज़ किया जाता है, जबकि दूसरा ये जो एटमॉस्फेरिक एयर है और जो फ्रेश एयर है उसको बॉयलर की चिमनी में दाखिल करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट हमारे पास स्टीम पाइप, उसके बाद है सुपर हीटर। नेक्स्ट हमारे पास super heater. Super heater steam के टेम्परेचर को मज़ीद इंक्रीज़ करने के लिए लगाए जाते हैं ताकि हमें रिक्वायर्ड टेम्परेचर जो है स्टीम का वो हासिल हो सके। Super heater element pipe. Super heater element pipes वो वाले पाइप्स होते हैं जिनमें सुपर हीटर, सुपर हीटर के हेडर से स्टीम सुपर हीटर पाइप्स में जाती है, जिसकी वजह से जिनमें स्टीम के टेम्परेचर को इंक्रीज़ किया जाता है। नेक्स्ट है हमारे पास डूम। डूम बॉयलर के टॉप पे लगा होता है और इसके अंदर स्टीम जमा होती है। इसके अंदर एक रेगुलेटर लगा हुआ होता है जो कि स्टीम को रेगुलेट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट हमारे पास regulator valve. Regulator valve steam को रेगुलेट करने के लिए यूज़ किया जाता है। उसके बाद है सेफ्टी वाल्व, ये हमने पहले डिस्कस कर ली है। उसके बाद है super heater header. Super heater header दोस्तों ये सुपर हीटर के ऊपर लगा होता है जिसमें स्टीम पाइप की मदद से जो स्टीम आती है उसको सुपर हीटर में कलेक्ट करने के लिए सुपर हीटर हेडर लगाया जाता है। नेक्स्ट है हमारे पास इसकी वर्किंग। वर्किंग के हवाले से आप देख लें नीचे सबसे जो बॉटम में बनी हुई है मुख्तलिफ कलर हैं, इनको आगे नाम लिखा हुआ है कि कौन सा कलर किस चीज़ के लिए यूज़ हो रहा है। ब्लू कलर जो है वो वाटर के लिए यूज़ हो रहा है, रेड एंड जो येलो है ये हॉट गैसेस के लिए, रेड कलर जो है सुपर हीटेड स्टीम के लिए, ग्रीन कलर जो है सैचुरेटेड स्टीम के लिए और पर्पल जो है वो एग्जॉस्ट स्टीम के लिए यूज़ किया जा रहा है।
इसमें वर्किंग इस तरह होती है दोस्तों कि सबसे पहले हमारे पास जो फ्यूल होता है, मोस्टली कोयले को यूज़ किया जाता है, उसको जलाया जाता है। उसके बाद उन गैसेस को हमारे पास फायर ट्यूब्स होती हैं, उनके अंदर चार्ज किया जाता है, उनके अंदर भेजा जाता है। जब पानी के साथ उनका टेम्परेचर चेंज होता है तो पानी का टेम्परेचर इंक्रीज़ हो जाता है, जिसकी वजह से स्टीम बनना शुरू हो जाती है। ये वाले स्टीम दोस्तों जाके हेडर में कलेक्ट होती है, जो डूम लगा हुआ होता है उसके अंदर कलेक्ट हो जाती है, वहाँ से रेगुलेट होकर इसको मज़ीद कम टेम्परेचर इंक्रीज़ करने के लिए सुपर हीटर में भेज दिया जाता है। सुपर हीटर की मदद से इनको मज़ीद गर्म किया जाता है और सुपर हीटेड गैसेस को दोबारा फिर जो स्टीम इंजन होता है उसके अंदर चार्ज किया जाता है, जिसकी वजह से स्टीम इंजन की वर्किंग शुरू हो जाती है। नेक्स्ट हमारे पास एडवांटेजेस ऑफ locomotive boiler. ये पोर्टेबल होते हैं, आसानी से एक जगह से दूसरी जगह इनको ट्रांसफ़र किया जा सकता है और it is capable of meeting sudden and fluctuating demands of steam. ये स्टीम की जो डिमांड कम ज़्यादा होती रहती है उसको पूरा करने के लिए बहुत ज़्यादा अहमियत के हामिल हैं। नेक्स्ट हमारे पास इफ़ेक्टिव कॉस्ट है इनकी, स्टीम जनरेशन रेट ज़्यादा है, साइज़ इनका कम्पैक्ट है, कम साइज़ के होते हैं और जो ऑपरेशन है इनका वो आसान होता है। नेक्स्ट है हमारे पास disadvantages. In fact problem of corrosion and scale formation. इनके अंदर जो जंग लगने की या जो स्केलिंग हो जाती है उसकी जो प्रॉब्लम होती है वो ज़्यादा होती है। Enable to work under heavy load condition because of over heating problem. जो ज़्यादा हैवी लोड होता है उसके अंदर इन बॉयलर को यूज़ नहीं किया जा सकता, उन हैवी लोड के अंदर बॉयलर काम नहीं कर सकते क्योंकि इनके अंदर ओवर हीटिंग की प्रॉब्लम हो जाती है। Some of its water space is difficult to clean. और इनमें कुछ ऐसी जगह हैं जो पानी की जो सफाई करने के लिए मुश्किल होती हैं, वहाँ तक अप्रोच नहीं हो सकती आसानी से। नेक्स्ट है हमारे पास application of locomotive boiler. They are also used in railways and marines, traction engines, steam rollers, portable steam engines and some of the road vehicles. ये इनको ज़्यादातर स्टीम इंजन्स के साथ यूज़ किया जाता है। जैसे कि सबसे पहले मैंने आपको दिखाई थी पिक्चर एक कि रेलवे के साथ जो इंजन लगा होता है वो locomotive boiler पे काम करते हैं। इसके अलावा मराइन्स के जो इंजन होते हैं वो भी इस उनके अंदर भी locomotive boiler को यूज़ किया जाता है। Thanks for watching viewers. अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली मज़ीद वीडियोज़ आपको मिलती रहें।